नमस्कार मित्रों, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। 5 जनवरी की आंसर राइटिंग प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि जानते हैं, हम लोग पर डे क्वेश्चन लेके आते हैं, यूपीएससी मेंस का क्वेश्चन होता है यहाँ पे <clears throat> और उसमें जानते हैं कि किस तरीके से प्रश्न को हमें टैकल करना चाहिए, क्योंकि एक लेखन शैली एक ऐसी प्रक्रिया है जो आपको कितना ही नॉलेज ज्ञान गेन कर लीजिएगा, लेकिन आपको लेखन शैली नहीं आती, आंसर राइटिंग की कला नहीं आती आपको, तो आप बेहतर आंसर नहीं लिख पाएंगे। तो आप जो मेंस में दिखाते हैं वही तो आपके एग्जामिनर के सामने प्रस्तुत होता है कॉपी, तो उसमें नंबर कैसे अच्छे आ पाएंगे। तो उसकी ज़रूरत होता है कि आपके पास जो आपने नॉलेज इकट्ठा की है उसको किस तरीके रिप्रेजेंट किया जाए, उसका तरीका क्या होना चाहिए, ये बेसिकली बातें हैं। तो <clears throat> यहाँ से जो आर्ट ऑफ आंसर की राइटिंग की कला है, ध्यान रखना, इसको आराम आराम से विकसित करना होता है। लगभग कहा जाए तो दो ढाई तीन हज़ार प्रश्नों का अगर अभ्यास कर लेंगे तो आपकी आंसर राइटिंग कला बहुत आराम से इंप्रूव हो जाएगी। तो इस सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आप सभी लोग अगर लाभान्वित हो पा रहे हैं इस सीरीज से तो एक बार सभी लोग कमेंट करके भी जरूर बताया करें और अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करें कि हाँ यहाँ से सर हमें बहुत बेनिफिट मिल रहा है। I hope, मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों से आप बहुत सारी चीज़ें सीख पा रहे हो, क्योंकि यहाँ एक आपको डायरेक्शन मिल जाती है, करने का तरीका मिल जाता है, राइट। चलें, आज की 5 जनवरी, जनवरी में क्या क्वेश्चन दिया है, बहुत आराम से यूपीएससी का क्वेश्चन है 2021 का, ध्यान रखना। जीएस टू में आया हुआ है, मैं वहां से प्रश्न को लेकर आया हूं। अभी हम लोग वन बाई वन करके लगभग 15-20 क्वेश्चन ऐसे ही करेंगे, उसके बाद सिस्टमेटिक तरीके से ध्यान रखना लेके आ जाएंगे। ये G S one, G S two, G S three, G S four करके पहले भी उसको टॉपिक को मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसके बाद वहां से जितने क्वेश्चन आ चुके मेंस वो भी कराऊंगा। तो इसलिए बने रहिएगा दोस्तों, बहुत कुछ आपको ध्यान रखना कहीं ना कहीं मिलने वाला है, क्योंकि मेरी इस जर्नी में ध्यान रखना जो मेरा अनुभव है उससे आप बहुत कुछ सीखने को ध्यान रखना प्राप्त कर पाओगे। क्या क्वेश्चन है, in what extent in your view the parliament is the able to ensure accountability of the executive in India. बहुत अच्छा क्वेश्चन देखने को मिल रहा है कि आपके विचार में जो संसद किस हद तक, किस हद तक ध्यान रखना जो पार्लियामेंट के बारे में डिस्कशन करना चाह रहा है, भारत में कार्यपालिका की जवाबदेही सुनिश्चित करने में सक्षम है, ध्यान रखना आपसे पूछना चाह रहा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो हमारी, जैसा कि जानते हैं हमारे पास थ्री पिलर हैं, एक लेजिस्लेचर है, एक एग्जीक्यूटिव है, एक जुडिशरी है। लेजिस्लेचर क्या करती है, कानून को बनाती है और वहां से एग्जीक्यूटिव क्या उसको फॉलो कराती है। उसमें दो प्रकार की आती है, एक राजनीतिक कार्यपालिका, एक प्रशासनिक कार्यपालिका। It means मतलब यहाँ से पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव एंड यहाँ से जो प्रशासनिक कार्यपालिका है, ब्यूरोक्रेट से हमारा वो आ जाता है। एंड जुडिशरी को आप जानते भी हैं। तो यहाँ से हमने क्या सोचा है, ये बताया गया है कि जो संसद है वो लेजिस्लेचर का पार्ट है, लेकिन उसमें ध्यान रखना सरकार है उसके ऊपर क्या है, कहीं ना कहीं जवाबदेही बन जाती है। तो सरकार क्या है, संसद के प्रति जवाबदेही है या नहीं, कई बार प्रीलिम्स में भी पूछ, प्रश्न पूछ लेता है। लेकिन यहाँ उसने क्या पूछा है, आपके विचार से संसद किस हद तक, अब सोचो इसको कैसे लिखा जाए, डेढ़ सौ वर्डों में लिखना है, दस नंबर में यहाँ पे एक प्रश्न आया हुआ है, दो हज़ार इक्कीस का प्रश्न है मेंस का, जीएस टू का, ध्यान रखना यूपीएससी का। सोचो देखिएगा, लास्ट के पांच ईयर के पेपर एनालाइज करना ही चाहिए आपको और उनकी फ्रेमिंग होनी चाहिए आपके पास। अगर नहीं फ्रेमिंग होगी ध्यान रखना तो आप आंसर राइटिंग लिखने की कला से वंचित रह जाएंगे, जो महत्वपूर्ण रोल अदा करती है ध्यान रखना। आप जीवन भर सब कुछ प्राप्त करें, आपने अपने एस्पिरेंट की दुनिया में जो यात्रा है आपकी यूपीएससी, आपने बहुत कुछ याद करा, बहुत एनसीईआरटी पढ़ी, बहुत नॉलेज लिया, एडवांस बुक पढ़ी, आंसर राइटिंग के उसके टेसेज लगाया, बहुत महात्मा गांधी बुद्ध को सबको पढ़ डाला, ध्यान रखना, लेकिन रिप्रेजेंट करने का तरीका नहीं आता तो फिर फायदा क्या उस नॉलेज का ध्यान रखना। तो नॉलेज बहुत कम जरूरी होती है, फिफ्टी परसेंट नॉलेज का रोल होता है, बाकी जो फिफ्टी परसेंट है वहाँ पे स्मार्ट वर्क जिसको हम लोग आंसर राइटिंग की कला कहते हैं, राइट। तो आई थिंक मुझे समझ पा रहे होंगे कि हाँ यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट मैं आपके सामने लेके आता हूँ। आप अगर लाभांकित हो पा रहे हैं तो जरूर इसको ध्यान रखना, शेयर के साथ साथ चीज़ों को मोटिवेट करते रहें आप भी कि भाई कमेंट करके बताएँ कि क्या ऐसा लग रहा है इस लीजिए, ठीक है। चलते हैं, हमें क्या करना चाहिए इस प्रश्न में, आइए हम लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहले होता है प्रश्न को लिखने से पहले उसकी एक इंट्रोडक्शन एक अपने दिमाग में या एक रफली तरीके से ध्यान रखना, उसको हम लोग मैनेज कर लें कि क्या होना चाहिए। पहले आपको कुछ इंट्रो देना पड़ेगा कि संसद जो है ध्यान रखना किस तरीके से संसद के प्रति जो सरकार है वो जवाबदेही है, क्या कारण है इसके पीछे हम लोग बत-, बताने का प्रयास करेंगे। फिर उसके बाद किस प्रकार से वो नियंत्रण करती है, तो यहाँ पे उसका जो कंट्रोल है ध्यान रखना सरकार पर, किसका, संसद का, कैसे नियंत्रण करती है इसके बारे में थोड़ा डिफाइन कर दीजिएगा। कुछ सीमित चीजें होती हैं जहां पे ध्यान रखना ये भी परिपक्व है कि संसद नियंत्रण नहीं कर सकती, लिमिटेशन क्या होती है इसकी, उनको आप यहाँ पर डिफाइन कर दीजिएगा। और लास्ट में तीसरा जो पॉइंट, फोर्थ पॉइंट जो आएगा इसका, वो आप कंक्लूजन जिसको निष्कर्ष कह सकते हैं ध्यान रखना, उस पर थोड़ा सा डिफाइन कर दो। अगर चार पॉइंटों के आधार पर आपने प्रश्न को लिखा तो इसकी जो प्रश्न की कला है वो संक्षिप्त दायरे में आप इसको रेडी कर पाएंगे। और संक्षिप्त दायरे का मतलब ये रहा कि यूपीएससी आपके सामने विचारों की क्रांति को शब्दों में बांध देता है। आपके पास बहुत सारा नॉलेज है लेकिन उसको, अ, कम शब्दों में बेहतर डायमेंशन में क्या करना है, इकट्ठा करना है। तो चलिए हम लोग वन बाई वन करके बात कर लेते हैं कि क्या इसका इंट्रोडक्शन में आना चाहिए। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं संसदीय लोकतंत्र में जो सरकार है, संसदीय लोकतंत्र में जो कार्यपालिका है वो संसद के प्रति क्या है, जवाबदेही है। क्योंकि संविधान ने क्या किया कि संविधान ने जो कानून बनाने का कार्य है वो विधायकों को दे दिया, उस पर कार्य कराने का कार्य जो है कार्यपालिका को दे दिया, उसमें जो समस्या पैदा होंगी उसमें न्याय करने का कार्य किसको दे दिया, अदालत को यानी, अ, जुडिशरी को दे दिया गया। तो इसलिए कहा जाता है कि सरकार जो है कहीं ना कहीं सामूहिक रूप से अपने कार्यों के प्रति, संसद के प्रति क्या है, उत्तरदायी है। तो यहां जब आप लिखना स्टार्ट करेंगे तो यहां लिख दीजिएगा कि संसदीय लोकतंत्र में कार्यपालिका संसद के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी है, क्योंकि संविधान के अंतर्गत <clears throat> कानून बनाने का कार्य विधायिका एवं लागू करने का कार्य सरकार और <clears throat> व्याख्या या कानून की व्याख्या और लागू करने का लागू करने का कार्य न्यायपालिका या जुडिशरी को या अदालत भी कह सकते हैं, यहाँ पे अदालत को दिया गया है। इसलिए सरकार अपने कार्यों के प्रति सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी है। देखिए, जब आप इंट्रो में इतना लिख देंगे उसको तीन से चार लाइन में, तो उसके दिमाग में एक फिल्म सी बन जाएगी कि आपने दिखा दिया कि संसदीय लोकतंत्र में हमारे यहाँ क्या होता है, कार्यपालिका संसद के प्रति उत्तरदायी होती है सामूहिक रूप से, क्योंकि संविधान के अंतर्गत डिपेंड किया गया है कि कानून बनाने का कार्य हमारे पास कार्य विधायिका के पास है, लागू करने का कार्य सरकार के पास है। तो सरकार को यहाँ इसने इन्वॉल्व कर लिया। कानून की व्याख्या करने और लागू करने का जो कार्य है वो अदालत के, अदालत को दिया गया है। इसलिए कहा जाता है कि अपने कार्यों के प्रति क्या है, उत्तरदायी है। जब आप इंट्रोडक्शन में इतना लिखेंगे तो यहाँ से उसके दिमाग में थोड़ी सी फिल्म कहानी बन जाएगी कि हाँ, इसने कॉन्स्टिट्यूशन को भी इन्वॉल्व कर लिया है, क्या वजह है आपने यहाँ कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका तीनों को यहाँ पे इन्वॉल्व कर लिया गया है, राइट। अब यहाँ से बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अब नॉर्मली बात आता है कि संसद कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी क्यों है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। संसद कार्यपालिका के, संसद का कार्यपालिका पर नियंत्रण, यहां से हम लोग इसको बात कर लेते हैं। कैसे कैसे नियंत्रण है उसको आप पॉइंट टू पॉइंट करके डिफाइन कर दीजिएगा। क्या नियंत्रण है? पहला नियंत्रण तो यही है प्रशासनिक नियंत्रण। अगर कार्यपालिका कोई ऐसा कदम उठाती है जो कहीं ना कहीं समस्या सामने पैदा होती है, तो मनमाने कदम उठाने से संसद जो है ध्यान रखना उस पर उससे जवाब मांग सकती है। तो पहला नियंत्रण कैसे आएगा? प्रशासनिक नियंत्रण। प्रश्न 250 वर्ड में जाता तो इसको भी हम लोग आगे एक्सप्लेन कर लेते, लेकिन अब एक्सप्लेन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। लिख भी सकते हैं एक लाइन में कि यदि कोई गलत नीति का प्रयोग करती है प्रशासनिक कार्यपालिका तो संसद उसके जवाबदेही मांगने के लिए उसके लिए प्रतिबद्ध है, वो मांग सकती है, ध्यान रखना। नंबर टू, यहां से विधायी नियंत्रण ध्यान रखना, या विधायी का नियंत्रण या विधायी नियंत्रण, लेजिस्लेचर जो उसका वर्क है। जैसे कोई कानून है ध्यान रखना बनाया गया है, उसको उस तरीके से इंप्लीमेंट ना होके अलग तरीके से इंप्लीमेंट हो रहा है, तो कानून को अलग तरीके से इंप्लीमेंट ना करा के उससे जवाब मांग सकती है, ये संसद का एक क्या है दायित्व बन जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है वित्तीय नियंत्रण, ध्यान रखना, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, संसद को जो अनुचित खर्च है उनके खर्च करने सरकार का ध्यान रखना रोकती है। अब ऐसे सरकार अगर मोदी जी की सरकार बनी है, उनका मन करे तो कहीं भी खर्च करेंगे, तो संसद में डिबेट क्यों होती है, संसद में बहस क्यों होती है, संसद अनुदान पर चर्चा क्यों होती है? यही वजह है ना कि कहीं ना कहीं ऐसे अनुचित प्रयोग ना किया जाए सरकार के द्वारा जिससे कि ध्यान रखना वो दुरुपयोग हो जाए पैसे का। तो वित्तीय नियंत्रण का भी ध्यान रखना सरकार के ऊपर संसद अंकुश लगाने का प्रयास करती है, इसलिए कहा जाता है कि संसद जो है ध्यान रखना सरकार पर अंकुश लगाने का कार्य भी करती है। और भी यहाँ से बात करें प्रतिनिधि नियंत्रण, ध्यान रखना प्रतिनिधि नियंत्रण, इसमें भी आप लिख सकते हैं कि यहाँ जो प्रतिनिधि नियंत्रण है, जब गवर्नमेंट बनती है, सरकार जो बनती है वहाँ पे, तो अपोजिशन भी होता है और रूलिंग पार्टी भी होती है। तो जब यहाँ पे चर्चा जो होती है तो यहाँ पे जो प्रश्नकाल लगाए गए हैं, शून्यकाल लगाए गए हैं, बाकी जो यहाँ से स्थगन है, ये सब चीज़ें क्यों होती हैं, उसकी वजह ये है कि सरकार पर अंकुश लगाने के लिए। तो ऐसे प्रतिनिधि नियंत्रण है ध्यान रखना, उसको भी सरकार के आधार पर रखा गया कि उस पर अंकुश लगाया जा सके, जिससे कि अपने दुरुपयोग ना हो किसका, कानून का या प्रशासनिक ढांचे का या वित्तीय ढांचे का या अन्य कुछ ढांचों का ध्यान रखना। यहाँ से बजटीय नियंत्रण भी है ध्यान रखना, बजटीय नियंत्रण भी ध्यान रखना किया संसद के द्वारा लगाया जाता है। आपने देखा होगा बहुत सारी जो लोक लेखा समिति है वो जांच करती है कि पैसा कहाँ कहाँ गया है, और लोक लेखा इन समितियों का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है, अपोजिशन पार्टी का लीडर होता है। तो यहाँ से आप समझ पा रहे हो पैसा जहाँ खर्च हुआ है उसका भी ब्यौरा ये लोग रखते हैं। तो इससे क्या है कि सरकार के अंतर्गत जो हमारी चीज़ें हैं वो हमारी नियंत्रण हो जाती हैं। तो आपके दिमाग में एक पिक्चर नुमा कहानी बन पा रही हो कि नियंत्रण करने के लिए चार से पाँच जब तुम एक्सपेक्ट लिखोगे, और ये <coughs> मल्टी डायमेंशन है कि प्रशासनिक भी है, विधायी भी है, वित्तीय भी है, प्रतिनिधि भी है, बजटीय भी है, ये चार पांच पॉइंट तुमने अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट एरिया से लिखे और उसके आगे कुछ एक एक लाइन डाल दी, तो आपने सोचा कि मधुरता के साथ प्रश्न का आंसर देने के लिए आप तैयार हो चुके हैं। लेकिन कुछ इसकी लिमिटेशन भी आपको डालनी पड़ेगी कि जो संसदीय नियंत्रण है ध्यान रखना सरकार पर, वो क्या है, का, क्या कंट्रोल का समस्या क्या है ध्यान रखना। तो यहाँ लिमिटेशन दो तीन पॉइंट हम समझा दो उसको ध्यान रखना लिमिटेशन के बारे में। पहला क्या है, संसद के संसद के पास प्रशासनिक ढांचे को देख रेख करने के लिए ना तो समय है ना ही अनुभव है। समझ समझ में बात आना चाहिए। यहाँ लिख दीजिएगा कि संसद के पास प्रशासनिक देख रेख का समय और अनुभव नहीं है। बहुत अच्छा पॉइंट है, समय और अनुभव नहीं है। देखिए जो यहाँ संसद में लोग बैठे हुए हैं, देखिएगा यहाँ कौन बैठे हुए हैं, जनता के प्रतिनिधि बैठे हुए हैं, एम एमपी लोग बैठे हुए हैं। और एमपी लोगों की कोई क्वालिफिकेशन है? वो बताएं कि देश कैसे चलेगा, बस रूलिंग रेगुलेशन के लिए डिबेट तो करते हैं, बाकी यहाँ कानून का प्रावधान का इंप्लीमेंट करने का तरीका ब्यूरोक्रेट्स, IAS, आईपीएस को इन सबको दे रखा है।
लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कौन करता है? प्रशासनिक ढांचा करता है। तो उनके पास तो समय भी नहीं है साथ में, दूसरी बात क्या, अनुभव भी नहीं ध्यान रखना। तो यहाँ से हमें जो समाज का उद्धार कैसे हो ये तो पता है, लेकिन उद्धार करने का तरीका क्या होना चाहिए, ये सारे ब्यूरोक्रेट्स ही देते हैं। तो ये समस्या भी है कि ध्यान रखना कि लिमिटेशन भी है कि उसके पास प्रशासनिक ढांचे को देखने के लिए ना तो समय है ना ही ध्यान रखना वो है। दूसरी बात, यहाँ से जो हमारा वित्तीय पैसा है, जो वित्तीय प्रबंधन है ध्यान रखना, ये भी समस्या है। वित्तीय प्रबंधन के लिए भी क्या है, लिमिटेशन लगा रखी है। जैसे लोक लेखा समिति है, अब लोक लेखा समिति का मतलब क्या है, लोक लेखा समिति क्या करती है, पैसा चला गया, जाने के बाद उसका जो वितरण है कहाँ कहाँ खर्च हुआ है ध्यान रखना, उसी की जांच करती है। पैसा गया क्यों, कैसे जा रहा है, इस पे कोई मतलब डिबेट करने का पर्पस नहीं है। यानी जो बीए होने के बाद उस पैसे का विश्लेषण करती है लोक लेखा समिति, यानी कह सकते हैं एक प्रकार से पोस्ट फैक्टो के काम रूप में काम करती है। पोस्ट फैक्टो क्या होता है, यानी आपने काम कर लिया, बिगड़ गया, अब बताओ कैसे करना है, पहले ही क्यों नहीं पूछा भैया कैसे करना है, तो समस्या है नहीं है ध्यान रखना। और भी यहाँ से अगर यहाँ इस हस्तक्षेप में राष्ट्रपति संसद सरकार को सरकार को बार बार कोई आदेश जारी करेगा, मान लीजिएगा सरकार, राष्ट्रपति क्या कर रहा है, राष्ट्रपति बार बार क्या कर रहा है, बार बार आदेश दे रहा है कि सरकार ऐसे चलाओ ऐसे चलाओ, तो ऐसा करने से ध्यान रखना कहीं ना कहीं संसद की विधायिका की क्षमता पर क्या करेगा, प्रश्न चिन्ह लग जाता है। तो विधायिका अगर क्यों बैठी हुई है कानून को बनाने के लिए, वो कानून सही नहीं बन पा रहा है, तो सरकार राष्ट्रपति बार बार ऑर्डर दे रहा है कि भैया ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, ये सरकार को बार बार फरमान जारी कर रहा है भैया ये वाला काम ऐसे करिएगा, तो विधायिका होने का फर्ज क्या रहा? तो राष्ट्रपति के बार बार फरमान जारी करने से लगता है कि कहीं ना कहीं विधायिका विधायिका की क्षमता में ध्यान रखना कमी आ रही है या वो सही तरीके से काम नहीं कर पा रही है। तो कुछ लिमिटेशन ध्यान रखना यहाँ है, जहां आप इसको दो तीन पॉइंट में लिखेंगे तो लगभग आपके दिमाग में पूरी फिल्म सी बन जाएगी। अब बात करते हैं निष्कर्ष के बारे में। देखिएगा निष्कर्ष हमेशा क्या होना चाहिए, conclusion, I think you know, मुझे लगता है कि समाधात्मक होना चाहिए, क्योंकि आप सब जानते हैं कि भारतीय राजनीति को स्वस्थ तरीके चलाने के लिए ध्यान रखना संसद की कार्यपालिका पर प्रभावी निगरानी जरूरी है ध्यान रखना। एक बेटा बेटा के ऊपर ध्यान रखना, अगर बाप का नियंत्रण नहीं होगा तो बेटा खुल के अपने जीवन यापन करने का प्रावधान करेगा। तो नियंत्रण करना क्यों जरूरी है कि वो सही डायरेक्शन में चल सके, उसको सही समय पर सही स्टेप या सही कदम उठा सके। तो जरूरी होता है, यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि भारतीय राजनीति में स्वस्थ संचालन के लिए, यहाँ पे संचालन के लिए आवश्यक है कि संसद की कार्यपालिका पर निगरानी हो और साथ में संसद की बेहतर छवि के लिए, यहाँ लिखिए संसद की बेहतर छवि के लिए सदस्यों की गुणवत्ता, कि जो लोग आ रहे हैं वो अच्छे अच्छे लोग आए निकल के, उनकी गुणवत्ता के साथ साथ सुधार लाने की जरूरत है। और साथ में जो हमारे पास समितियां हैं उनको प्रभावी तरीके से मजबूत करने के लिए या मजबूत करके उससे बेहतर प्रबंधन करने के लिए ध्यान रखना जरूरत है, जिससे कि प्रभावशीलता के साथ कार्यपालिका अपना कार्य कर सके। इस तरीके से अगर आप इसको लिख देंगे तो फिर कंक्लूजन भी क्या हो जाएगा, रेडी हो जाएगा। तो यानी आपके दिमाग में प्रश्न को लेकर एक फिल्म जब तक नहीं बन पाएगी कि हमें क्या-क्या चीज़ें इकट्ठा करके पिरोनी है इसमें, तब तक आप नहीं कर पाएंगे। तो यदि आप इस प्रश्न से सहमत हैं कि भैया मज़ा आ रहा है इन सब चीज़ों में, तो मैंने आपके सामने इस प्रश्न को लिया और लेने के बाद मैंने आपके सामने देखो सारे पॉइंट एस्पेक्ट मिनिमम टाइम में, ज़्यादा टाइम आपसे लेता भी नहीं, दस से पंद्रह मिनट की क्लास होती है एक क्वेश्चन की, उसमें सारे एस्पेक्ट निकल के आते हैं। जब आप यूपीएससी में जाएंगे तो वहाँ भी आपको सात से आठ नौ प्रश्न, मान लो बीस प्रश्न आ रहे हैं तीन घंटे में, तो एक प्रश्न के लिए नौ मिनट देना पड़ रहा है। मैं बारह मिनट में समझाने के बाद लिखा देता हूँ, ध्यान रखिए बारह से पंद्रह मिनट में सोचिएगा, तो सौभाग्य की बात है आप लोगों के लिए। तो यहाँ देखा हमने क्या है, संसद के बारे में बता दिया कि कैसे इस तरीके से कार्यपालिका जवाबदेही है, ये भी बताना पड़ा मुझे। उसके बाद क्यों है तो उसके एस्पेक्ट दे दिए, लिमिटेशन क्या है मैंने उसको बता दिया, और एक सुझाव के रूप में हमने ये बता दिया कि राजनीति के स्वस्थ संचालन के लिए जरूरी है कि कार्यपालिका क्या क्या हो, संसद पर नियंत्रण, संसद का कार्यपालिका पर निगरानी हो। और उसके साथ साथ मैंने ये भी आपको बता दिया कि सदस्यों की गुणवत्ता के साथ ध्यान रखना, गुणवत्ता में सुधार लाने की जरूरत है, और साथ में जो समितियां हैं उनके बेहतर प्रबंधन की जरूरत है हमें, जिससे कि एक प्रशासनिक ढांचा बेहतर तरीके से कार्य कर सके। तो दोस्तों मिलते हैं कल को नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये सीरीज पूरे मंडे टू फ्राइडे चलती है। हम पर डे क्वेश्चन लेके आते हैं जहां से आपके दिमाग के विचारों की जो क्रांति है उसमें पिरोने का प्रयास करते हैं। आप इससे अगर लाभान्वित हो पा रहे हैं तो ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करें और इन सब चीज़ों को एक दूसरे के बीच में शेयर भी करिए, जिससे कि लगे कि हाँ जिसको रिक्वायरमेंट हो कुछ सीख जाए, क्योंकि आदान प्रदान करने से चीज़ें बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो दोस्तों एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं और मिलते हैं नई सीरीज के साथ। All the best, love you all, bye bye, take care.